असलाम आलेकुम आप देख रही हैं आल पाकिस्तान सेलेबरिटीज ड्रामा राहे जुनून जिसकी एपिसोड 23 आज रशर की जानी थी और ये क्यों नहीं नशर की गई अब आप इस ड्रामे को कहां और कब देख पाएंगे आई के मुकमल डिटेल जानते हैं तो उससे पहले अगर आप मेरे चैनल आल पाकिस्तान सेलेबरिटीज पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें वीडियो को लाइक कर दें ताके तमाम अपडेट्स आपको बड़े वक्त मिल सकें ड्रामा राहे जनून जो के रात आट बचे हम टीवी पर नश्र किया जाना था आज रात लेकिन अनफॉर्शनेटली ये ड्रामा नश्र नहीं किया गया आखर इस ड्रामे में ऐसा क्या था कि ये ड्रामा बेहन कर दिया गया क्या ये ड्रामा वाके ही बेहन हो गया है और अब ये ड्रामा अब कहां और कब देख पाएंगे दानिश सेमूर ने अपने फैंस के लिए बड़ी खबर सुना दी विवर्ज राहे जनून जिसमें नौर्मली तानिश सेमूर जिस ड्रामे में भी आते हैं उस ड्रामे में इनकी अदाकारा जो भी इनके उपुजिट काम कर रही हो उनके लिए इनकी एक्स्ट्रा पुसेसिफनेस और इसके साथ साथ इनकी दिवान की हमेशा ही टॉप अफ दी लिस्ट रहती है जिसके वज़ा से ये भी कहा जाता है कि ये वाइलन्स के जिम्रे में आती है ऐसे ड्रामाज में ये चीज़ें नहीं दिखानी चाहिए और जब ऐसी कॉंट्रावर्सी सामने आती है तो बड़े बड़े ड्रामाज बैन कर दिये जाते हैं पैमरा की तरफ से जब तक कुछ सीन्स है वो डिलीट ना किये जाएं और गलती ना मानी जाए वो ड्रामाज दुबारा नहीं देखने को मिलते और राहे जनून के बारे में भी ये रूमर सामने आ रही है कि शायद कोई ऐसी वालिंस की वज़ा से ही ये ड्रामा नश्र नहीं किया जा रहा लेकिन वीपर इस ड्रामे के लीट एक्टर दानिश सैमूर ने फैन्स को बता दिया कि इद स्पेशल शोज की वज़ा से इस ड्रामे की टाइमिंग में थोड़ी सी तबदीली आई है लेकिन जैसे ही ये इद शोज इद के थ्री डेज के शोज लग जाएंगे तो ये ड्रामा आपको इसी टाइम पर रात आट पजे देखने को मिलेगा जैसे कि आप पहले हम टीवी पर इस ड्रामे को इंजुआई कर रहे थे तो वीवर्स ड्रामा राहे जुनून में आपका फेवरेट किरिदार कौन सा है कॉमेंट्स में अपनी कीमती राय का इजार जरूर कीजिएगा और मजीद अपडेट्स के लिए मेरे चैनल आल पाकिस्तान सेलेबरिटीज को जरूर सबस्क्राइब कर ले आने के पान